आपने कभी ये सुना है या देखा है कि कोई लड़की किसी लड़के को घर से भगाकर लेकर चली जाती है? वैसे अगर नहीं सुना है तो अब जरूर सुन लीजिए। एक लड़की अपने प्रेमी को खुद भगाकर ले जाती है और दोनों शादी भी कर लेते हैं। उसके बाद लड़की खुद एक वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर वायरल करती है। वो वीडियो खूब तेजी से वायरल भी हो रहा है। अब आखिर उस वीडियो में ऐसा क्या है वो सब आपको इस वीडियो में बताएंगे, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। अब नमस्कार, आप देख रहे हैं जनता जंक्शन और मैं हूं आपके साथ श्वेता मिश्रा। अब वो जमाना नहीं रहा जब लड़के लड़कियों को भगा कर ले जाते थे। अब जमाना बदल रहा है। अब लड़कियां लड़कों को भगा कर ले जा रही है और सोशल मीडिया पर वीडियो डालकर खुद स्वीकार भी कर रही है। इसी कड़ी में एक और वीडियो सोशल मीडिया पर खूब तेजी से वायरल हो रहा है, जिसमें एक लड़की बता रही है कि मैं रोशन को भगा कर लाई हूँ, रोशन मुझे भगा कर नहीं लाया है। मेरे परिवार वालों ने झूठा केस दर्ज करवाया है कि रोशन ने मुझे भगाया है। वो अपने माता-पिता को झूठा करार रही है। उसका ये भी कहना है कि अगर मुझे और मेरे पति यानी रोशन को कुछ भी होता है तो इसका जिम्मेदार मेरा परिवार है। अगर हम दोनों के साथ कोई घटना या मेरे पति को गिरफ्तार भी कर लिया जाता है या किडनैप होते हैं तो उसका पूरा जिम्मेदारी मेरे परिवार वालों को जाता है। इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाया है और अपलोड भी की हूँ। ये पूरा मामला बिहार के मुंगेर का है, जहां एक लड़की अपने प्रेमी को इस कदर मजबूर कर देती है कि वह उसे भगा कर ले जाता है और जाकर दोनों दिल्ली में शादी भी कर लेते हैं। Video Viral होने के बाद लड़की की पहचान प्रियंका कुमारी के रूप में हुई है, जो कि रामनगर थाना क्षेत्र के आहरा पाटम की रहने वाली है। वहीं लड़का जिसका नाम रोशन कुमार है वो भी उसी गांव का रहने वाला है, लेकिन अब वो अपने पूरे परिवार के साथ दिल्ली में रहकर प्राइवेट नौकरी करता है। दोनों एक ही गांव के रहने वाले हैं, जिसकी वजह से दोनों में पहले से ही प्रेम प्रसंग चल रहा था। दोनों एक दूसरे से बेहद प्यार करते हैं। दोनों का प्यार जब परवान चढ़ता है तो 23 नवंबर को परीक्षा के बहाने से लड़की अपने घर से निकल जाती है और अपने प्रेमी के साथ दिल्ली भाग जाती है और जाकर दोनों शादी भी कर लेते हैं, जिसका फोटो और वीडियो अब सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। लड़की के गायब होने के बाद उसके पिता थाने में जाकर लड़की के अपहरण का झूठा केस दर्ज करवाते हैं कि मेरी लड़की का अपहरण हो गया है, उसे हमारे ही गांव के लड़के ने किडनैप कर लिया है। उधर जब लड़की को इसकी सूचना मिलती है तो उसके पिता ने उसके पति के खिलाफ एफआईआर दर्ज करवाया है। तो लड़की सोशल मीडिया पर वीडियो डालकर बताती है कि मेरे माता-पिता ने झूठी कहानी बनाकर गलत केस दर्ज करवाया है, मेरा कोई अपहरण नहीं हुआ है, मैं खुद की मर्जी से रोशन के साथ भागी हूँ। ये भी कह सकते हैं कि रोशन को मैंने भगाया है। वहीं दूसरी तरफ इस संबंध में थानाध्यक्ष कौशल कुमार से बातचीत किया गया तो उन्होंने बताया कि लड़की के परिजनों ने थाने में आवेदन दिया है, जिसके बाद से एफआईआर।
भी दर्ज हो गया है। हम लोग छानबीन में जुट गए हैं। आगे जो कुछ भी सामने निकल कर आएगा वो सारे अपडेट्स हम आपको देते रहेंगे। तो इस खबर में बस इतना ही। वहीं इस खबर को लेकर आपकी क्या प्रतिक्रिया है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। ऐसे ही खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहिए Janta Junction. वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। अगर आप ये वीडियो हमारे Facebook पेज पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो कर लें और अगर यही वीडियो हमारे YouTube चैनल पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।